हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Math Indians में। कक्षा 10 गणित में आज के इस वीडियो से हम शुरू करने जा रहे हैं चैप्टर नंबर 4 द्विघात समीकरण। और आज के इस वीडियो में हम हल करेंगे एक्सरसाइज 4.1 को। ठीक है भाई, तो इसके पहले जो हम चैप्टर पढ़ रहे थे वह था दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म, जो कि भाई पिछले वीडियो में खत्म हो गया था। तो आज के इस वीडियो से हम शुरू करेंगे द्विघात समीकरण को। तो भाई पहले तो वीडियो में बताएंगे कि द्विघात समीकरण होता क्या है, फिर भाई उसके बाद हम एक्सरसाइज 4.1 को हल करेंगे। तो भाई अभी तक जो हम पढ़ते आ रहे थे वो थे दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म, जो कि भाई इस प्रकार के हुआ करते थे, a x plus b y plus c बराबर जीरो। भाई इनकी खास बात क्या थी कि यहाँ पर दो चर हुआ करते थे, x और y, लेकिन भाई दोनों ही चरों की घात एक हुआ करती थी। ये समीकरण रैखिक थे, अर्थात एक घातीय थे। लेकिन भाई यहाँ पे डिफरेंस क्या हो जाएगा कि यह द्विघात समीकरण है, अर्थात दो घातों वाले हैं, लेकिन यहाँ पर चर केवल एक ही हुआ करेगा, या तो x या y या कोई भी आप चर मान लो, लेकिन एक चर के होंगे पर दो घातें हुआ करेंगी। यहां पर भाई दो चर थे परंतु एक घात होती थी। अब भाई इसका मानक रूप क्या होता है, ध्यान दीजिएगा, a x square plus b x plus c बराबर जीरो। यह है द्विघात समीकरण का मानक रूप। अब यहां पर ध्यान दीजिए, यहां पर केवल एक ही चर है, कौन सा, x। भाई केवल एक चर है x, लेकिन x की दो घातें हैं, तो भाई कहा जाएगा कि यह एक द्विघात समीकरण है, अर्थात ऐसा समीकरण जहां पर कोई एक ही चर हो, पहली बात। और भाई दूसरी बात कि अधिकतम घातें दो ही होनी चाहिए, भाई दो से बड़ी घात नहीं होनी चाहिए, तो उसे कहते हैं हम द्विघात समीकरण। अब यहां पर कंडीशन क्या होती है, जो एक मेन कंडीशन है कि भाई कभी भी ए का मान शून्य नहीं होना चाहिए, अर्थात एक्स स्क्वायर का जो गुणांक है वह शून्य नहीं होना चाहिए। अब इसका मतलब क्या हुआ, अगर आप यहाँ एक्स स्क्वायर का गुणांक मान लो शून्य कर दो तो भाई क्या आ जाएगा, बचेगा बी एक्स प्लस सी बराबर जीरो, और यह द्विघात समीकरण नहीं माना जाएगा, क्योंकि भाई यहाँ पर कहीं दो घातें लगी ही नहीं है। भाई x की यहाँ एक घात है और यहाँ पर तो x है नहीं, अर्थात शून्य घातें हैं।
तो भाई द्विघात समीकरण ऐसा होता है जहां पर आपको x की दो घातें दिखनी चाहिए। अगर दो घातें होंगी तभी वो माना जाएगा द्विघात समीकरण। जैसे a का मान जीरो नहीं हो सकता है, तो भाई ये वाला तो द्विघात समीकरण है नहीं, लेकिन बाकी अक्षरों का मान आप शून्य रख सकते हो। जैसे आप b बराबर जीरो रख दो, यहां पर b बराबर जीरो रखो तो आ जाएगा x स्क्वायर प्लस सी बराबर जीरो। यह द्विघात समीकरण है क्योंकि यहां पर x की दो घातें हमें दिख रही हैं। अगर आप मान लो c बराबर जीरो रख दो तो क्या बचेगा यहां पर, a x square plus b x बराबर जीरो। तो यह भी एक द्विघात समीकरण है क्योंकि यहां पर हमें x की दो घातें दिख रही हैं, जो अधिकतम घातें हैं वो दो हैं, अर्थात x की अधिकतम दो घातें होनी चाहिए, जो कि भाई आपको साफ-साफ दिखनी चाहिए, तो आप समझ जाओगे कि यह एक द्विघात समीकरण है। परंतु भाई अगर कोई समीकरण इस प्रकार से लिखा है कि वहां पर x की घातें ज्यादा हैं, दो से अधिक घातें लगी हैं, जैसे भाई नॉर्मल कोई उदाहरण ले लो, मान लो कहीं पर लिखा हो four x square plus six eight plus eight equal to zero, तो भाई साफ साफ लग रहा है कि यह एक द्विघात समीकरण है क्योंकि यहाँ x की अधिकतम घातें दो हैं, तो आपको पता है भाई कि यह एक द्विघात समीकरण है। लेकिन अगर यहाँ पर ऐसे लिखा हो कि three x cube plus four x square plus five x plus seven equal to zero, अब भाई यहाँ ध्यान दो, यहाँ पर भी हमें दो घातें दिख रही हैं, लेकिन दो घातों से एक बड़ी घात भी साथ में आई है, अर्थात ये वाला जो समीकरण है वह तीन घातों का है, क्योंकि भाई यहाँ अधिकतम तीन घातें हमारे पास हैं। ठीक है, तो इसे कहेंगे हम त्रिघात समीकरण है, यह द्विघात समीकरण नहीं है। द्विघात समीकरण यह है जहां पर अधिकतम दो घातें होती हैं। तो भाई सबसे पहली बात जो हमें प्रश्नावली में हल करनी पड़ेगी कि भाई आपको पहचानना पड़ेगा कि कौन सा द्विघात समीकरण है और कौन सा नहीं है। तो अगर कोई समीकरण इस प्रकार से लिखा हुआ है तो आप फटाक से जान जाओगे कि भाई या दो घात का है या दो घात का नहीं है। लेकिन अगर भाई थोड़ा अलग प्रकार से लिखा हो, जैसे कहीं पर ऐसे लिख दे x प्लस वन का होल स्क्वायर प्लस आठ बराबर जीरो, अब भाई कह दे कि यह द्विघात समीकरण है या नहीं है, तो आप यहाँ क्या करोगे भाई, डायरेक्ट देख के मत लिखो कि है या नहीं है, आप पहले इसे सरल कर लो। जैसे यहाँ होल स्क्वायर लगा हुआ है तो आप पहले होल स्क्वायर को भाई सरल कर लो। यहाँ पे क्या हो जाएगा, x square एक का वर्ग एक plus two x plus eight equal to zero. अब जरा इस पे गौर करो कि भाई यह द्विघात समीकरण है या नहीं है। तो यहाँ पे साफ साफ लग रहा है कि है, तो अगर है तो भाई आप लिख दो कि यह द्विघात समीकरण है। लेकिन भाई बिना सरल किए आप कभी भी मत लिखो कि यह द्विघात समीकरण है या नहीं है, क्योंकि भाई कभी-कभी क्या होगा कि एकदम बहुरूपीय टाइप लिखे होते हैं और वहां आपसे ना गलती हो जाएगी। जैसे अगर कहीं पर ऐसे लिखा हो x plus one x plus two plus six equal to zero. अब जैसे यहां कह दे कि यह एक द्विघात समीकरण है या नहीं है, तो भाई देख के तो लग रहा है कि यहां पर कहीं भी दो घातें हैं ही नहीं, भाई सब कहीं हमें एक एक घात दिख रही है। लेकिन भाई ये वाला ब्रैकेट और ये वाला ब्रैकेट दोनों ही गुणा में लिखे हुए हैं। अगर हम इनकी गुणा कर लें, x इंटू एक्स हो जाएगा एक्स स्क्वायर, यहाँ टू एक्स, यहाँ एक एक्स और plus two plus six equal to zero. अब भाई देखो, अब यहाँ हमें साफ साफ लग रहा है कि यह एक द्विघात समीकरण है। तो भाई इस प्रकार से आप पहले सरल कर लिया करो। जब तक भाई सरल नहीं करोगे तब तक आप पहचान नहीं पाओगे कि यह द्विघात समीकरण है या नहीं है। इसी प्रकार के भाई एक दो उदाहरण आप और देख लो, जहां भाई पहचानना थोड़ा सा कठिन होता है। अगर आप सरल नहीं करोगे तो आप जान नहीं पाओगे कि यह द्विघात समीकरण है या नहीं है। जैसे इस प्रकार से लिखा हो x plus one x plus two plus five बराबर, और भाई यहां लिखा हो x plus two x plus four और प्लस सिक्स। अगर भाई कोई सवाल इस प्रकार का लिखा हो, अब आपसे कह दे कि यह द्विघात समीकरण है या नहीं है, तो भाई शुरुआत में देख के तो लग रहा है कि नहीं है, लेकिन अगर आप सोचो कि ये चीज़ गुणा में है, यहाँ भी ये चीज़ गुणा में है, जब गुणा करोगे तो दो घातें तो आ ही जाएंगी। तो भाई ऐसे सोचोगे तो लग रहा है कि यह द्विघात समीकरण है, लेकिन भाई यह द्विघात समीकरण नहीं है। अब कैसे नहीं है, पहले ऐसे आप सरल कर लो, यहाँ गुणा करो, आ जाएगा x square plus two x plus x plus two plus five, यहाँ गुणा कराओ, हो जाएगा x square plus four x plus two x plus eight और प्लस सिक्स। अब यहाँ ध्यान दो, ये वाले एक्स स्क्वायर और ये वाले दोनों कैंसिल हो जाएंगे, क्योंकि भाई यहाँ भी एक्स स्क्वायर है और यहाँ भी एक्स स्क्वायर है, इन्हें आप कैंसिल कर सकते हो। अब देख लो पूरे समीकरण में कहीं पर भी दो घातें नहीं लगी हुई हैं और अगर भाई कहीं पर भी दो घातें नहीं हैं तो यह द्विघात समीकरण नहीं होगा। ठीक है भाई, तो आप सीधे ही देखकर नहीं बता पाओगे कि यह द्विघात समीकरण है या नहीं है। तो पहले क्या करना है, पहले आपको सरल करना है। गुणा हो तो गुणा कर दो, होल स्क्वायर होल क्यूब, भाई जो भी लिखा हो उसे आप पहले सरल करो। और जब भाई सरल करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि यह द्विघात समीकरण है या नहीं। तो भाई पहली चीज हमने यहाँ पे क्या सीखी है कि द्विघात समीकरण का मानक रूप क्या होता है, वहां पे कंडीशन क्या होती है। दूसरी बात, अगर कोई समीकरण लिखा हो तो उसे आप पहचानोगे कैसे कि वह द्विघात समीकरण है या नहीं है। अगर आप इतना सीख गए हो तो आप एक्सरसाइज 4.1 शुरू कर सकते हो। वहां पर हमें केवल दो ही बातें पढ़नी है। पहले तो आपको पहचानना है कि भाई फलां चीज द्विघात समीकरण है या नहीं है। और भाई प्रश्न नंबर दो में हमें क्या करना है, भाषा पढ़नी है और द्विघात समीकरण बनाना सीखना है। उसके बाद जब हम अगली प्रश्नावली में जाएंगे तो हमें इन्हें हल कैसे करते हैं वह भी सीखना होगा। ठीक है, तो अब शुरू करेंगे हम एक्सरसाइज 4.1 को। अब भाई सीधा आ जाओ प्रश्न नंबर एक पे। कह रहा है कि जांच कीजिए कि क्या द्विघात समीकरण है। अब भाई है क्या कि प्रश्न नंबर एक में हमारे पास आठ खंड हैं। आठों खंडों में भाई क्या है कि हमारे पास समीकरण दिए हुए हैं। हमें ये चेक करना है कि उसमें कौन सा द्विघात है और कौन सा द्विघात नहीं है। ठीक है, तो भाई पहला नियम है कि आप सरल करने के बाद ही लिखोगे कि द्विघात है या नहीं है। भाई एक ही बार में ऐसे नहीं कि आपने देखा और भाई लिख दिया कि द्विघात है, नहीं, पहले आप सरल करो फिर लिखो कि द्विघात है या नहीं है। जैसे आप यहाँ आ जाओ, लिखा है x plus one का होल स्क्वायर बराबर ट्वाइस एक्स माइनस थ्री। तो पहले आप यहाँ स्क्वायर को ना सरल कर लो, x plus one का होल स्क्वायर, इसको भाई सरल करोगे तो x square plus one plus two x बराबर, यहाँ आप गुणा करोगे तो टू एक्स और द्वितीय छः, टू एक्स और टू एक्स कैंसिल हो जाएगा। अगर बराबर के इधर और उधर समान संख्या समान चिन्ह हो तो आप काट सकते हो। तो आ जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस वन और प्लस सिक्स बराबर जीरो, छः को आप इधर ले आओ तो क्या बन जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस सेवन बराबर जीरो। अब भाई देखो और बताओ क्या ये द्विघात है, तो भाई ये द्विघात है क्योंकि आप यहाँ x की दो घातें देख पा रहे होगे, और अगर x की दो घातें आपको दिख जा रही हैं तो भाई समझ जाओ कि यह द्विघात समीकरण है। ऐसे ही यहाँ पर आ जाओ, भाई यहाँ पर क्या है, दो ब्रैकेट हैं, इन्हें पहले खोलना पड़ेगा। So x square minus two x बराबर माइनस टू और थ्री माइनस सिक्स और यहाँ माइनस माइनस प्लस।
सब कुछ एक तरफ ले आओ तो x square minus two x, फिर से माइनस टू एक्स और प्लस के छः बराबर जीरो। ये वाला इधर आएगा तो माइनस का और माइनस के छः तो प्लस के छः, सो आ जाएगा x square minus four x plus six equal to zero. अब भाई यहाँ जरा देख के बताओ कि क्या ये द्विघात समीकरण है, तो भाई साफ साफ लग रहा है कि यह द्विघात समीकरण है, क्योंकि यहाँ पर x की अधिकतम दो घातें हमें साफ साफ दिख रही हैं। तो भाई ये दोनों ही समीकरण द्विघात हो जाएंगे। तो इस प्रकार से आपको सरल करना है पहले, और सब कुछ भाई बाईं तरफ लाके आपको बराबर जीरो करना है। फिर देखना है कि अगर दो घातें आपको दिख रही हैं, अधिकतम दो घातें, भाई दो से बड़ी घात नहीं होनी चाहिए, तो भाई द्विघात समीकरण होगा, और वरना आप लिख दो कि द्विघात समीकरण नहीं है। अब आगे आ जाओ, हमने यहाँ तीसरा और चौथा खंड भी लिखा हुआ है। अब सबसे पहले देखो आप तीसरे खंड को, भाई यहाँ पर दो ब्रैकेट हैं और यहाँ पर भी दो ब्रैकेट हैं। अभी आपको देखने से यहाँ पर कहीं भी दो घातें नहीं दिख रही होंगी, लेकिन जब गुणा करेंगे तो भाई दो घातें बन जाएंगी। जैसे पहले यहाँ गुणा करा लो, सो एक्स एक्स के गुणा एक्स स्क्वायर प्लस एक एक्स माइनस दो और एक्स के गुणा माइनस टू एक्स, और यहाँ हो जाएगी माइनस टू बराबर, यहाँ गुणा कराओ सो हो जाएगा x square plus three x minus x और माइनस थ्री। अब भाई ध्यान दो, समान संख्या हो, एक जैसा चिन्ह लगा हो, बराबर के इधर उधर हो, उन्हें आप काट सकते हो। यहां पर क्या बचेगा, यहां बचेगा माइनस एक्स माइनस टू, और भाई यहां क्या बचेगा टू एक्स माइनस थ्री। अब जरा समीकरण को ध्यान से देखो कि क्या यहाँ पर कहीं दो घातें हैं एक्स की, तो दो घातें नहीं हैं भाई, कहीं पर भी दो घातें नहीं लगी हैं, तो आपको एक तरफ लाने की कोई ज़रूरत नहीं है। यहीं से आप लिख सकते हो कि द्विघात समीकरण नहीं है, क्योंकि भाई सब कुछ बाईं तरफ लाओगे तो दो घातें कहीं बन नहीं जाएंगी, अगर एक घातें हैं तो एक ही रहेंगी। तो आप यहाँ से लिख सकते हो कि यह द्विघात समीकरण नहीं है। लेकिन भाई सरल करना बहुत जरूरी है। जैसे यहाँ पर सेम ही सवाल है, बस खाली संख्याएं अलग अलग हैं। गुणा कराओ भाई, x और टू एक्स की गुणा टू एक्स स्क्वायर, फिर एक के साथ x, फिर माइनस थ्री और टू एक्स, तीन दूना छः और माइनस थ्री। यहां पर कराओ भाई तो हो जाएगा एक्स स्क्वायर और यहां हो जाएगा फाइव एक्स। अब ध्यान दो, टू एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर को इधर ले आओ, सो माइनस एक्स स्क्वायर, यहाँ पर माइनस के पाँच एक्स बचेंगे और ये वाले भी माइनस के ही हो जाएंगे, माइनस थ्री बराबर जीरो। यहाँ पर भाई घटा दो तो क्या आ जाएगा, एक्स स्क्वायर माइनस दस एक्स और माइनस तीन बराबर जीरो। अब भाई ध्यान दो, क्या ये द्विघात समीकरण है? तो भाई साफ साफ लग रहा है कि ये द्विघात समीकरण है, क्योंकि यहाँ x की अधिकतम घातें दो हैं। तो भाई देखो दोनों ही सवाल लगभग एक जैसे थे, यहाँ पर भी दो ब्रैकेट गुणा करनी है, वहां पर भी सेम है, बस भाई खाली संख्याएं अलग अलग थी, एक द्विघात समीकरण नहीं है और एक है। तो भाई तभी हम कह रहे थे कि आप देखकर सीधा नहीं बता पाओगे कि भाई द्विघात समीकरण है या नहीं है। पहले आपको सरल करना है, सरल करके भाई अगर कुछ कट रहा है तो आप काट दीजिए, और अगर भाई कटने के बाद भी दो घातें बच जाएं तो द्विघात समीकरण है और वरना नहीं है, सीधी सी बात है। अब भाई आगे आ जाओ सीधा पांचवें और छठे खंड पर। अब भाई पांचवा खंड क्या कह रहा है सीधा देख लो। भाई पांचवें खंड में लिखा है टू एक्स माइनस वन एक ब्रैकेट में, और यहाँ है एक्स माइनस थ्री बराबर में है एक्स प्लस फाइव, और भाई यहाँ है एक्स माइनस वन। छठा सवाल है, सीधा लिखो x square plus three x plus one बराबर, और भाई सामने एक होल स्क्वायर लिखा हुआ है इस प्रकार से। और भाई आपको दोनों में ही चेक करना है कि द्विघात समीकरण है या नहीं है। तो भाई ये वाला जो सवाल है वो एकदम चौथे की तरह है, जो हमारा फोर्थ वाला था एकदम सेम है। गुणा कराओ यहाँ पे टू एक्स और एक्स की गुणा टू एक्स स्क्वायर, फिर माइनस थ्री के साथ minus six x, minus one और एक्स माइनस एक्स और माइनस माइनस प्लस, यहाँ कराओ। सो भाई आ जाएगा x square minus x plus के पाँच एक्स और माइनस के पाँच, सब कुछ एक तरफ ले लो। सो यहाँ आ जाएगा two x square minus x square minus छः एक्स माइनस एक्स माइनस के सात एक्स। यहाँ पे ध्यान देना, माइनस का एक एक्स है, प्लस का पाँच एक्स है, प्लस के चार एक्स बचेंगे, इधर आएंगे तो माइनस के चार, इधर प्लस का तीन है, उधर माइनस के पाँच है, इधर आएंगे तो प्लस के हो जाएंगे। यहाँ घटा लो, सात चार ग्यारह और पाँच तीन आठ। अब भाई बताओ ये द्विघात समीकरण है या नहीं है? तो यहाँ साफ साफ लग रहा है कि यह द्विघात समीकरण है।
सेम यहाँ पे आ जाओ, यहाँ पर एक तरफ तो स्क्वायर हमें साफ साफ दिख रहा है, परंतु भाई एक तरफ होल स्क्वायर भी है, तो आपको पहले होल स्क्वायर हल करना पड़ेगा। सो इसको ऐसे ही उतार लो, थ्री एक्स प्लस वन बराबर, यहाँ पे खोलो होल स्क्वायर, एक्स स्क्वायर, दो का वर्ग हो जाएगा चार और दो दूनी माइनस के चार एक्स। आप ध्यान देना ये और ये कैंसिल हो जाएगा, और कैंसिल होने के बाद में और कहीं पर भी दो घातें हमें नहीं दिख रही हैं। भाई सब कहीं एक घात है या शून्य घातें हैं, जब दो घातें हैं ही नहीं तो यह वाला द्विघात समीकरण नहीं माना जाएगा, क्योंकि भाई दो घातें जो थी वो तो कैंसिल हो गई, अब दो घातें कहीं पर बची नहीं है, तो यह वाला द्विघात समीकरण नहीं है। तो पांचवा था पर भाई छठा वाला नहीं निकला है। तो ऐसे सरल करोगे तो भाई आपसे क्या होगा, गलती नहीं होगी कि द्विघात समीकरण है या नहीं है। अब सीधा आते हैं अपने सातवें वाले खंड पर। अब भाई सातवें वाले में क्या है, यहाँ लिखा है x plus two का होल क्यूब बराबर, यहाँ है ट्वाइस एक्स और यहाँ है एक्स स्क्वायर माइनस वन, ठीक है। और आठवें में क्या है, आठवें में है x cube minus four x square minus x plus one बराबर, और भाई यहाँ पर है x minus two का होल क्यूब। अब भाई दोनों ही सवाल लगभग आपको एक जैसे लग रहे होंगे, क्यों? यहाँ पर भी एक होल क्यूब है, वहां पर भी एक होल क्यूब है, ठीक है। और भाई हमें तीन घातें भी दिख रही हैं, तो जैसे ही आपको तीन घातें दिख जाएंगी आप क्या करोगे, आप लिख दोगे कि द्विघात समीकरण नहीं है। लेकिन भाई ये गलत बात है, पहले आप सरल कर लो, सरल करने के बाद भी अगर तीन घातें बची रहती हैं तो द्विघात समीकरण नहीं होगा। लेकिन अगर मान लो भाई कैंसिल हो गई तीन घातें, तब क्या करोगे, यहां पे ध्यान दो, होल क्यूब पहले खोलो, सो हो जाएगा a cube plus b cube plus three a b और यहाँ ए प्लस बी बराबर, गुणा कराओ, यहाँ हो जाएगा two x cube minus two x, यहाँ एक्स क्यूब प्लस आठ प्लस यहाँ द्वितीय छः, अंदर गुणा कराओ, सिक्स एक्स स्क्वायर और छः दूनी बारह एक्स, इनको भी इधर ही ले आओ, माइनस टू एक्स क्यूब और बाई प्लस के टू एक्स और बराबर जीरो कर दो।
यहां देखो जरा, प्लस के एक्स क्यूब माइनस के टू एक्स क्यूब, तो माइनस के एक्स क्यूब बचे रह रहे हैं, प्लस सिक्स एक्स स्क्वायर, बारह दो चौदह एक्स और प्लस आठ। अब आगे वाली संख्याएं भाई कोई मायने नहीं रखती हैं, ठीक है, क्योंकि यहां पर एक्स क्यूब बच गया है और अगर एक्स क्यूब बच गया है तो ये द्विघात समीकरण नहीं है। सीधी सी बात है, आगे चौदह एक्स आए चाहे बीस एक्स आए कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अगर ये एक्स क्यूब कैंसिल हो जाते तो ये द्विघात समीकरण बन जाता। जैसे कि यहां पे देखना, यहां पे भाई कैंसिल हो जाएंगे, कैसे, X cube minus four x square minus x plus one बराबर, यहां पे खोलो, सो ए क्यूब माइनस, भाई दोनों ही सेम संख्याएं हैं, खाली यहां प्लस है यहां माइनस है, तो होता क्या है, आप सब कहीं माइनस लगाते हुए चले जाओ, माइनस दो का क्यूब माइनस तीन गुणे एक्स गुणे दो और यहाँ एक्स माइनस दो, एक्स क्यूब और एक्स क्यूब कैंसिल हो जाएंगे, minus four x square minus x plus one बराबर, यहाँ माइनस के आठ और माइनस के छः, तो माइनस सिक्स एक्स स्क्वायर और प्लस के बारह एक्स। अब भाई देख लो कि कहीं एक्स स्क्वायर ना कैंसिल हो जाए, भाई अगर एक्स स्क्वायर भी कैंसिल हो गए तब भी द्विघात समीकरण नहीं होगा, तो माइनस के फोर एक्स स्क्वायर और ये इधर आएंगे तो प्लस के six x square minus x minus बारह x plus one plus eight equal to zero. सबको हम एक तरफ ले लिए हैं, यहाँ पे क्या बचेगा, यहाँ बचेगा टू एक्स स्क्वायर और यहाँ पे माइनस के तेरह एक्स और यहाँ प्लस के नौ। अब भाई देखो और जरा हमें बताओ कि द्विघात समीकरण है या नहीं है। तो भाई यहाँ तो भाई चीख चीख के कह रहा है कि हाँ हम द्विघात समीकरण हैं, क्योंकि भाई यहाँ पर दो घातें हैं। तो यहाँ लिख दोगे कि भाई आठवां वाला खंड जो है वह द्विघात समीकरण है। तो इस प्रकार से अगर आपके सामने भाई कोई भी सवाल आता है तो आप भाई आराम से लिख सकते हो कि वह द्विघात समीकरण है या नहीं है। बस भाई एक बात का ध्यान दीजिएगा, अगर कहीं पर कोई ब्रैकेट लगा हुआ है, होल स्क्वायर है, होल क्यूब है, तो भाई आप वहां पहले सरल करोगे। ऐसे ही नहीं कि भाई देखा और झोंक दिया कि हाँ भाई ये है या नहीं है, ये गलत हो जाता है। ठीक है, अब सीधा चलो प्रश्न नंबर दो पर, पहला खंड हल करेंगे। अब प्रश्न नंबर दो में है क्या, तो भाई किताब उठाओ और देखो कि प्रश्न नंबर दो में हमें करना क्या है।
कह रहा है कि निम्न स्थितियों को द्विघात समीकरणों के रूप में व्यक्त करना है। चार खंड हैं, ठीक है भाई। कोई एक आयताकार भूखंड है, भाई है क्या इसमें कि भाषा वाले सवाल हैं, भाषा पढ़नी है, चीजें माननी है हमें और समीकरण बनाने हैं। केवल बनाने हैं, हल नहीं करने हैं। हल तो हम आगे चल के करेंगे। यहाँ पर केवल भाई समीकरण कैसे बनाए जाएंगे ये हमें सीखना है, ठीक है। आगे चलो, पहला खंड है, कोई आयताकार भूखंड है, उसका क्षेत्रफल है 528 मीटर स्क्वायर। कह रहा है कि क्षेत्र की लंबाई जो है चौड़ाई के दुगुने से एक अधिक है, तो हमें भाई भूखंड की लंबाई और चौड़ाई ज्ञात करनी है। तो भाई यहाँ पर होता क्या है कि आप केवल एक ही चर मान सकते हो। अगर आपने किसी चीज को x मान लिया है तो आप अगली चीज को y नहीं मानोगे। भाई पिछले पार्ट में आप एक को x मानते थे, एक को y मानते थे, तो भाई मानना बड़ा सरल था, लेकिन यहाँ पर उतना सरल नहीं है। अब कह रहा है कि जो लंबाई है वह चौड़ाई से दुगुने से एक अधिक है। तो भाई नियम तो ये कहता है कि जो चीज़ छोटी है आप उसे पहले मानोगे। तो भाई चूंकि लंबाई यहाँ बड़ी है, चौड़ाई छोटी है, तो आप क्या करोगे, चौड़ाई को आप मानोगे। जब भी आपको कोई छोटी चीज़ दिखे सबसे पहले आप उसे ही मान लो। लिखो यहाँ पे, माना आयत की चौड़ाई बराबर, भाई हर चीज मीटर में थी तो आप भी मीटर में ही मान लो, एक्स मीटर मान ली हमने। अब आ जाओ आयत की लंबाई पर। अब यहां पर भाषा पढ़नी पड़ेगी। वहां पे क्या था, डायरेक्ट भाई आप एक्स और वाई मान लिया करते थे। कह रहा है कि लंबाई जो है, <clears throat> अब यहां कह रहा है कि जो लंबाई है वह चौड़ाई के दुगुने से एक ज्यादा है। चौड़ाई x है, इसका दुगुना क्या होगा, इसका दुगुना होगा 2x, और उसमें एक ज्यादा करना है तो एक ज्यादा कर दो, भाई ज्यादा का मतलब है एक जोड़ दो। तो अगर चौड़ाई x है तो लंबाई क्या हो गई, 2x प्लस वन मीटर। तो यहां जब आप दूसरी वाली लाइन मानोगे तो आपको सवाल एकदम बारीकी से पढ़ना पड़ेगा। उसके बाद आप क्या लिखोगे भाई यहाँ पर, यहाँ भाई हमें एक चीज और गिवन है कि आयत का क्षेत्रफल। अब भाई क्षेत्रफल होता क्या है, क्षेत्रफल होता है लंबाई गुणे चौड़ाई, ठीक है। तो भाई यहाँ क्या हो जाएगा, लंबाई है टू एक्स प्लस वन और चौड़ाई है एक्स। आगे आप लिख सकते हो मीटर स्क्वायर, क्योंकि भाई जो हमारी विमाएं हैं वो मीटर में है।
अब यहां पे लिखोगे आप प्रश्नानुसार, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। आखिर भाई क्वेश्चन में आयत का क्षेत्रफल क्या दिया हुआ है, तो हमारे पास जो क्षेत्रफल निकला है वह यह है, और भाई किताब में कह रहा है कि 528 है। दोनों को आप बराबर कर दो, यहाँ गुणा कराओ, हो जाएगा two x square plus x, 528 को आप इधर ले आओ, बराबर जीरो लिख दो, और बन गया हमारा समीकरण। ठीक है, तो ये बन गया हमारा द्विघात समीकरण। इसके आगे जब हम इसे हल करेंगे तो आपको x का मान पता चल जाएगा, जिससे आप लंबाई और चौड़ाई ज्ञात कर सकते हो। लेकिन हमें यहाँ पर इसे हल नहीं करना है। अभी आपको हम केवल सिखा रहे हैं कि भाषा पढ़ने के बाद आप कैसे मानोगे और उसके बाद कैसे समीकरण बनाओगे। ठीक है, हमें केवल इतना ही सीखना है। तो भाई यहाँ तक तो समझ में आ गया होगा, तो इसे आप नोट कर लीजिए। फिर हम चलते हैं सीधा इसके दूसरे वाले खंड पे। ये पहला खंड हो गया हमारा, ठीक है। अब आ जाओ इसके दूसरे वाले खंड पर। अब भाई दूसरा खंड क्या है, पढ़ के देखिए। कह रहा है कि दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांकों का गुणनफल 306 है और हमें पूर्णांक ज्ञात करने हैं। पहली बात भाई, भाषा पर अपनी पकड़ बनाओ। कह रहा है कि क्रमागत पूर्णांक, तो भाई आपको ये पता होना चाहिए कि ये क्रमागत पूर्णांक कौन चीज है। भाई क्रमागत का मतलब है जो एकदम आगे पीछे आए, जैसे पाँच है तो छः हो सकता है, चार है तो पाँच हो सकता है, दस है तो ग्यारह हो सकता है, पंद्रह है तो सोलह हो सकता है। इन्हें हम कहते हैं भाई क्रमागत संख्याएं, जो एकदम लगे लगे की संख्याएं होती हैं। भाई क्रमागत संख्याओं की एक खास बात होती है, अगर आपको पहली संख्या पता है तो उसमें आप एक जोड़ दो तो आपको अगली संख्या पता चल जाएगी। या इसका उल्टा कह दें, अगर आपको अगली संख्या पता है तो उसमें आप अगर आप एक घटा दोगे तो आपको पिछली संख्या पता चल जाएगी। बस इसी आधार पे हमें यहाँ मानना है, माना। तो भाई यहाँ आप क्या करोगे, आप चाहो तो एक ही बार में मान सकते हो दोनों पूर्णांक को। हम लिख देंगे माना क्रमागत पूर्णांक। अगर आप एक को x मानोगे तो एक कितना मानोगे, x plus one. भाई अगर कोई पूर्णांक x है तो अगला पूर्णांक कैसे मालूम करोगे, उसमें एक जोड़कर। ठीक है, तो यहां तक तो हो गया कि भाई हमने पूर्णांक मान लिए। अब जैसे ही आपको समीकरण बनाना है तो आपको लिखना पड़ता है प्रश्नानुसार, अर्थात प्रश्न के अनुसार, अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन.
कह रहा है कि दोनों पूर्णांकों का गुणनफल 306 है। तो भाई एक पूर्णांक x है और एक है x plus one, दोनों की अगर आप गुणा कर दोगे तो बराबर 306 आ जाएगा। तो गुणा कर दो, यहाँ हो जाएगा x square और यहाँ x, 306 को इधर ले आओ, बराबर में जीरो लिख दो और बन गया हमारा समीकरण। तो ये बन गया हमारा द्विघात समीकरण। आगे हल करोगे तो आपसे x का मान पता चल जाएगा और उसके बाद आप आंसर निकाल सकते हो। लेकिन यहाँ हमसे आंसर निकालने को नहीं कह रहा है, केवल समीकरण बनाने हैं। तो भाई देखा आपने, समीकरण बनाना बेहद आसान है, लेकिन आपकी भाई भाषा पर पकड़ होनी चाहिए। जैसे उसने कहा क्रमागत पूर्णांक, तो आपको भाई दिमाग में ये होना चाहिए कि ये क्रमागत पूर्णांक कौन चीज है। तो भाई अगर आपको क्रमागत पूर्णांक नहीं पता होंगे तो आप यहाँ इन्हें मान नहीं पाओगे कि x होगा, x plus one होगा या x plus two होगा। आप सीधा चलो आप इसके तीसरे वाले खंड पर। अब भाई देखो किताब उठाकर कि तीसरे खंड में क्या कह रहा है। कोई रोहन है, उनकी जो माँ है वो उनसे 26 वर्ष बड़ी हैं। भाई यहां से आप मानोगे, ठीक है, अगर आपने ये लाइन पढ़ ली है तो यहां से आप मान सकते हो, ठीक है। जो छोटा है पहले आप उसे मानोगे। अब भाई रोहन छोटा होगा पक्का, तो यहां क्या लिखोगे, माना रोहन की वर्तमान उम्र। भाई यहां उम्र जब आप मानते हो तो आप वहां वर्तमान जरूर लिख दिया करो, क्योंकि भाई अक्सर सवालों में कहेगा पांच वर्ष बाद, दस वर्ष पहले, इस प्रकार से दिया होता है। रोहन की जो उम्र है वह एक्स वर्ष है। अगर हम कहें रोहन की मां की उम्र, अब भाई अगर कि रोहन की भाई माता जी की बात करी जाए तो कह रहा है कि 26 साल बड़ी हैं, अर्थात अगर आप रोहन में 26 जोड़ दो तो माता जी पता चल जाएंगी। तो हमने रोहन में भाई 26 जोड़ दिया तो ये आ गई उनकी माता जी। आगे चलो, कह रहा है कि तीन वर्ष बाद, आज की बात नहीं हो रही है, तीन वर्ष बाद की बात हो रही है, ये तो हमने वर्तमान माना है, तो यहां आप लिखो तीन वर्ष बाद। अब आ जाओ रोहन पे, यहां लिखो रोहन की उम्र। अब जरा हमें बताओ कि तीन वर्ष बाद रोहन कितने साल के हो जाएंगे। तो भाई आज हैं वो एक्स साल के, तीन साल बाद अगर कह रहा है तो आप तीन जोड़ दोगे, सिंपल सी बात है। फिर उनकी माता जी पे आ जाओ, तो यहां लिखोगे रोहन की मां की आयु या उम्र। अब भाई रोहन की जो माता जी हैं वो x प्लस छब्बीस साल की हैं अभी, तीन साल के बाद में इसमें भी आप तीन जोड़ दो तो क्या हो जाएगा, x प्लस उनतीस वर्ष। भाई छब्बीस में आप तीन जोड़ दो, ये हो गई दोनों की तीन वर्ष बाद उम्र। अभी सीधा आ जाओ प्रश्नानुसार पे। अब भाई कह रहा है कि दोनों की आयु का गुणनफल, अर्थात अगर एक तरफ रोहन को लिखो और गुणा कर दो उनकी माता जी से, तो जो गुणनफल है वह 360 आ जाएगा, ऐसा भाई किताब का कहना है। तो गुणा कर दिया हमने और बराबर 360 भी कर दिया। अब जरा गुणा कराओ तो सही, यहां हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस उनतीस एक्स और यहाँ पे तीन एक्स और उनतीस तिया सत्तासी बराबर तीन सौ साठ। यहाँ भाई एक्स स्क्वायर उनतीस तीन बत्तीस एक्स, सत्तासी यहाँ पहले से हैं, तीन सौ साठ को भी ले आओ इधर, माइनस के हो जाएंगे, यहाँ घटा लो भाई कितना बचेगा जरा घटा के बताओ, माइनस के दो सौ तिहत्तर बचेंगे और ये बन गया हमारा द्विघात समीकरण। तो भाई इस प्रकार से आपको मानना है, ठीक है, और जो भी सवाल में कह रहा है वैसे ही आप मान रख दो, गुणा उड़ा कर लो, सब कुछ बाईं तरफ ले आओ, बराबर में जीरो कर लो और समझो बन गया हमारा समीकरण। तो ये हो गया हमारा तीसरा खंड। तो भाई यहां मेन चीज है कि आप पहली लाइन में मानते कैसे हो। अगर आपसे वो सही हो जा रहा है तो भाई आप सवाल बड़े ही आराम से लगा सकते हो, क्योंकि भाई यहां मानना ही सबसे कठिन होता है। अब आ जाओ इसके सीधा चौथे और आखिरी खंड पे। भाई देखो क्या कह रहा है चौथा खंड, किताब उठाइए। कह रहा है कोई रेलगाड़ी है 480 किलोमीटर दूरी तय करती है, ठीक है। कह रहा है यदि इसकी चाल 8 किलोमीटर प्रति घंटा कम होती तो उसी दूरी को तय करने में तीन घंटा अधिक लेती। तो भाई हमें रेलगाड़ी की ना चाल ज्ञात करनी है। अभी यहाँ क्या है भाई, दूरी है 480 किलोमीटर, ठीक। पहली बात, रेलगाड़ी हमको भगानी है तो पहले हम भगाएंगे अपनी नॉर्मल चाल से, टाइम नोट कर लिया। फिर क्या है कि आपने स्पीड 8 किलोमीटर प्रति घंटा कम कर दी तो भाई टाइम ज़्यादा लगेगा। तो कह रहा है कि तीन घंटे का फर्क आ रहा है, आपको भाई निकालनी है रेलगाड़ी की चाल। तो यहाँ दो चाल हो गई, एक पहले चाल थी, एक बाद में आपने घटा दी थी। तो यहाँ मानोगे, माना रेलगाड़ी की सामान्य चाल। अब भाई सामान्य चाल हम मानेंगे x kilometre प्रति घंटा। ये वो सामान्य चाल है जिससे वह पहले चल रही थी, लेकिन आपने बाद में क्या किया, आपने बाद में उसकी चाल कम कर दी। तो हम लिखेंगे रेलगाड़ी की नई चाल बराबर। अभी क्या हुआ है, पहले की चाल में आपने 8 किलोमीटर प्रति घंटा की कमी कर दी है, तो नई चाल हो जाएगी x minus आठ किलोमीटर प्रति घंटा। पहली बात। फिर भाई दूरी कितनी है, दूरी है हमारे पास 480 किलोमीटर, ठीक है। फिर आपने एक सूत्र तो भाई पढ़ा ही होगा, समय बराबर वाला। समय बराबर क्या होता है, दूरी बटे चाल। तो भाई उसी सूत्र का यहां हमें प्रयोग करना है, ध्यान रखो। लेकिन भाई समय दो आएंगे, एक तो इस वाली चाल से और एक तो इस वाली चाल से। तो हम यहां लिखेंगे पहले सामान्य समय। जो सामान्य समय है वह सामान्य चाल से आएगा, दूरी हमेशा उतनी ही है 480 और सामान्य चाल है x, और भाई सामने आपको लिखना पड़ेगा घंटा, 480 बटा x घंटा। फिर यहां लिखो नया समय, जो भाई बाद में आपने दूरी घटाई ना तो उससे हमें नया समय मिल गया, तो दूरी तो उतनी ही है और इस बार चाल कितनी है x minus eight घंटा। <clears throat> अब ध्यान दो, पहले आपकी रफ्तार ज़्यादा थी तो ये समय कम होगा, बाद में रफ्तार कम है तो ये समय ज़्यादा होगा। तो हमें भाई किताब में दिया हुआ है कि ये वाला समय तीन घंटे ज़्यादा है, अर्थात अगर हम इस समय से ये वाला समय घटा दें तो बराबर में तीन घंटा आ जाएगा। तो यहाँ लिखोगे प्रश्नानुसार, क्या करना है, 480 बटे x माइनस आठ में से आपको 480 बटे x घटाने हैं और बराबर में लाना है तीन। तो यहाँ आप ना दो बातें सीखोगे। पहली बात तो भाई अगर कोई चीज़ बटे में है तो हड़बड़ाओगे नहीं, अगर बटे में x आ गए हैं तो। दूसरी बात, अगर बटा में x है तो उनका एलसीएम कैसे लेंगे। जो भी चीज़ें आपको बटम दिख रही हो उन्हें आप गुणा में लिख दो, समझो एलसीएम हो गया, इसकी यहाँ गुणा इसकी यहाँ गुणा, एलसीएम हो जाता है अपने मन से ही। दोनों जगह संख्याएं एक जैसी हैं, कॉमन निकाल लो, फिर यहाँ लगा दो एक ब्रैकेट। जब आपने कॉमन निकाल लिया है तो यहाँ एक बचा है, एक, इसकी गुणा यहाँ करो तो यहाँ आ जाएगा एक एक्स, यहाँ पर भी एक बचा होगा क्योंकि हमने तो कॉमन निकाल लिया है। ये यहाँ ले जाओ तो एक से गुणा करने का मतलब है संख्या वैसे ही उतार दो, लेकिन यहाँ माइनस भी लगा हुआ है तो क्या होगा, चिन्ह बदल जाएंगे, minus x plus eight, bracket close कर दो, बराबर लगा दो और लिख दो तीन, एक्स एक्स कैंसिल। ठीक, तीन को इधर लाएंगे, इसको उधर ले जाएंगे, तो भाई ये ऐसे आ जाएगा x minus eight into x बराबर और आ जाएगा चार सौ अस्सी गुणे आठ और बटे तीन। यहाँ काट पाओगे, काट लो, तीन से काटोगे सोलह तिया अड़तालीस। यहाँ गुणा कराओ, x square minus eight x, सोलह अट्ठे एक सौ अट्ठाईस, आगे भाई जीरो भी लगाना है और बराबर में ऐसे लिख देना है। भाई संख्या उधर प्लस की थी, इधर आ जाएगी माइनस की, और ये हो गया हमारा द्विघात समीकरण। तो आप यहाँ पे क्या समझे भाई, पहले आपको भाषा पढ़नी है, मानना है अच्छे से और द्विघात समीकरण बनाने हैं। परंतु भाई अभी हमें हल नहीं करना है, अभी शुरुआत है, तो भाई एकदम से बोझ नहीं डालना है, अभी केवल समीकरण बनाना सीखना है। जब हम एक्सरसाइज 4.2 पे आ जाएंगे तो आपको भाई यहाँ पर हम समीकरण हल करने के तरीके पढ़ाएंगे और उसके बाद जो प्रश्नावली होगी वहां पर आप ऐसे सवाल पढ़ोगे और आपको हल भी करने पड़ेंगे। ठीक है, तो भाई अगले वीडियो में मिलिएगा।